नमस्कार, मैं हूँ आपका मार्गदर्शक मिश्रा मार्स क्लासेस से। आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि अब मध्य प्रदेश में शिक्षक वर्ग एक और शिक्षक वर्ग दो की कब तक पुनः काउंसलिंग प्रारंभ होगी और कब तक ज्वाइनिंग होना चाहिए, इस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। क्योंकि सभी लोगों को विदित होगा कि अभी दो दिन पहले सुप्रीम कोर्ट माननीय उच्चतम न्यायालय ने ये कहा है कि 50 प्रतिशत से ज़्यादा आरक्षण नहीं होना चाहिए। मध्य प्रदेश में तो काउंसलिंग आज प्रारंभ हो जाए और होना ही है, उन हमारा विद्यार्थियों से कहना है कि होगी ही, ज्वाइनिंग आपकी होगी ही, इसमें कोई दो मत नहीं है। वजह हम सबको पता है, हम किसी भी प्रकार से, हम और आप जो हैं अननोन नहीं हैं इस चीज़ को लेकर कि चूँकि मामला आरक्षण को लेके माननीय उच्च न्यायालय में है और जब तक मामला माननीय उच्च न्यायालय में है, मेरा ऐसा मानना है कि ज्वाइनिंग, काउंसलिंग, वेरिफिकेशन इन सब की प्रोसेस प्रारंभ नहीं होगी। लेकिन हाँ, अब वो समय बहुत नज़दीक आ गया है, बहुत ही जल्दी हमारी फिर से वेरिफिकेशन स्टार्ट होगा, काउंसलिंग के बाद ज्वाइनिंग भी बहुत जल्दी मिलेगी, क्योंकि बीच में बहुत समस्याएँ भी रही हैं। हमारे मित्रगण ने बड़े स्तर पर ज्वाइनिंग और वेरिफिकेशन के लिए अनेक प्रकार के कदम भी उठाए हैं, उन बच्चों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। इसके साथ साथ हर ज़िले से, हर जगह से जो चयनित शिक्षक हैं उन्होंने भी कदम उठाए कि वेरिफिकेशन जल्दी शुरू हो जाए। लेकिन अभी एक दिन पहले हमारे माननीय शिक्षा मंत्री जी ने भी कहा है कि जब तक उच्च न्यायालय से क्लियर नहीं हो जाता है, जब तक वेरिफिकेशन प्रारंभ होना संभव नहीं है। उन्होंने यह भी कहा कि यदि हम प्रारंभ करा भी दें तो फिर बाद में कोई परेशानी ना हो, इसलिए उन्होंने कहा कि थोड़ा इंतज़ार कर लीजिए, ज्वाइनिंग होगी। हाँ, समय लग रहा है, ये तो है, बहुत सारे युवा वर्ग परेशान चल रहे हैं, ये तो है, लेकिन हम भी चाहते हैं और हर एक युवा वर्ग भी चाहता है कि व्यवस्थित सिस्टमेटिकली सब कुछ हो, तो बहुत जल्दी ही आपकी काउंसलिंग प्रारंभ हो जाएगी। जय हिंद, जय भारत।